यमिनटा के बाघ्शा मिदाय गंजाम्दाश रोड़ा के बड़े भाई का हुआ निदन मैं दानता में पिछले ऊक्षित due से बढ़ती बदला लेकिन गर्ता के रधे साम की ऑजनी सबी लोग उनके पास अंतामना देने के लिए पहुंचने के बतला दें के गंस अंदास के बड़े भाई राजे सैम जी पिछले काफी समय से बिमार चल रहे जिसके चलते हुए में दानता उस्पिटल में गुटते हैं अजु पस्वार कासामे के बाफ जैसे ही स सुरू हो रहे बाल माह वसंव के अंदर ज्यादा सज़ादा बच्छों से इसकाल बहतो प off के अदर पिर वोस् सचाल को दिया और एक लिवी में सबीकर ने सभी को एक पक्द्र भी प्रिजा ताकि ज़्यादा बच्चे इस बार मार उस सब का फैदा उटा सके और अपनी प्रतिबा को निखार करके आगे आ सके अब करोना की रिपोर्ट के लिए ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा यम्ना नगर के सिवल हस्पताल में में होगी करोना जाच याक्टर सिवल सर्जन विजे दिया ने दी जानकारी बतला दें कि अब करोना की रिपोर्ट 24 गंटे के अंदर ही मरीज को मिल पाएगी और इसकी सिवीदा के लिए अब यम्ना नगर के अंदर एक लैब को स्तावित करते है गया है जो जल्द ही इस अफ़ते में सुरू हो जाएगी यह जानकारी सिवल सर्जन डाक्टर विजे दिया ने दे बतलाया कि आपसे पहले जो सेंपल होते तो उनको जो है खानपूर या धान की फसल के ख्रीद को ले करके यम्ना नगर जिला उपर्ट ने अनाज मंडी का किया दोरा मंडी अधिकारी वे मंडी के साथ चुड़े सबी पदा अधिकारी भी रहे माजूद बतला दें कि यम्ना नगर के अंदर आजका लदान के ख्रीद के अंदर किसी तरह की कोई परसानी नाओ इसको लेकर के जिलाव पैक मुक्ल कुमाराज मंडी का दोरा करने के लिए पहुँचे जहां पर उन्होंने मंडी में पहुँच करके आड़ती हुआ किसानों से बाच्चीत भी और उनकी समस्याओं को जाना कहीं आड़ती ने बतलाया कि उनकी पेमड जो है पिछले है पूरा सब्सक्राइब यम्ना अगर से हाकी की प्लेश रहे चुकि दीपिका ठाकुर लगातार पिछले काफी समय से अर दिनवार के लिए ट्राई कर रही थी उसका नाम पिछले साल भी आते आते रहे गया जिसके बार उसमें कड़ी मेहनत करी इस बार भी जब उसको इस से ही उसका नाम आयत उसके बार है